हेल्थ से जुड़ी समस्याओं के समधान के लिए देखते रहें अन्तस्यो मैं मिसेज जैन योग भी शेशगे जी हाँ अगर आपका वजन बहुत जादा है और आप भी तेजी से शेप में आना चाहती है तो ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्फुल हो सकती है ऐसा ही एक कमेंट हमारे पास आया है वो कहते हैं आज की वीडियों सभी के लिए बहुत बेनिफिशियल है जो भी 100 या 100 से ऊपर है लेकिन जो फर्स्ट एक्सरसाइज है जॉगिंग उसमें आप जोगिंग ना करके सिंपल वॉक करेंगे जैसे कि आप सामने वीडियो में देख रहे है फर्स्ट एक्सरसाइज हलका सा पैरों को चलाते वे पूरे बॉडी के ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करने के लिए जोएंट पेंट को दूर करने के लिए गहरे श्वास पर श्वास के साथ लगा तार दो मिनट तक फर्स्ट वोक ओट ध्यान रहे सत्तर प्रतिशत बिमारियों की जड़ है मुटापा जिसमें सबसे पहले कॉंस्टिपेशन एसेडिटी सर्वाइकल जोएंट पेंट अर्थराइटिस जैसे बिमारियां चुट चुटी आयू में ही लग जाती है सेकिंड एकसरसाइज बहुत ही सिंपल और एफेक्टिव बैक टर्स दीरे से सांस को छोड़ते हुए साइड में आएंगे गहरा सांस भरते हुए फिर से साइड में श्वास को छोड़ेंगे शंता नुसार लगातार एक से दो मिनट इसका भ्यास करेंगे साइड की चर्भी को रिड्यूस करने के लिए कमर को फ्लैक्सिबल करने के लिए शोल्डर्स और आर्म्स को शेप देने के लिए मोटापी के सास सार डायबर्टीज जैसी बिमारी को दूर करने के लिए भी ये एक्सरसाइज काफी हेल्फुल होगी क्योंकि जिन महिलाओं को मोटापा आता है डायबर्टीज होने की सभावना बढ़ जाती है उसी के लिए नेक्स्ट एक्सरसाइज नमबर थ्री द्यान रहें जैसे जैसे महिलाओं में वजन बढ़ता है वैसे वैसे आप आलसी हो जाते हैं एक्सरसाइज नहीं करते खाने में कुछ भी खा लेते हैं और अपनी लाइफ स्टाइल पर भी चेक नहीं रख सकते जिससे बिना एहसास के आपका वजन तेजी से बढ़ता रहता है और इसके लावा कई हैल्थ प्रॉब्लम से भी वजन लगातार बढ़ता ही चला जाता है वजन बढ़ना तो बहुत आसान होता है लेकिन वजन कम करना बहुत मुश्किल काम होता है हाला कि यह असंभव नहीं लेकिन अगर आप ठान ले तो आसानी से अपना वजन कम कर सकते हैं सही शेप में लाने के लिए नेक्स्ट एक्सरसाइज आम सरकल दोनों बाजी को गोल-गोल चलाते हुए जो आपके अपर बॉडी के फैट को कम करेगा इस एक्सरसाइज को भी आपको लगातार एक से दो मिनिट तक जरूर करना है मोटापी को कम करने के लिए अगर पहले वाली वीडियो किसी ने नहीं देखी है तो उपर आई बेटन में चेक कर लें उसके बाद ही इन एक्सरसाइज को कंचिन्यू करें एक जरूरी बात यदि आप पहली बार एक्सरसाइज शुरू करने जा रहे हैं तो शुरू में थोड़ी सी हलकी एक्सरसाइज करें अंत में एक जरूरी बात अपनी बोड़ी के बदलाव को समझने के लिए थोड़ असा समय दे रोज के 10-15 मिनट और साथ में अपनी डाइट पर चेक रखें आज फिलाल इतना ही अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपनी कोश्चन्स इसी तरह पूछते रहें उसका सोलूशन हम बताते रहेंगे देखते रहें स्वस्त रहें अंतस्योग